हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम Class 12th के Biology के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप बस शिद्दत से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चंस है आपके बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट प्रश्न को कि द्विखंडन एक प्रकार का है। तो यहाँ पे बताना है कि binary fission is a type of. तो द्विखंडन एक प्रकार का क्या होता है? कायिक प्रवर्धन, अलैंगिक जन्म, लैंगिक जनन और डी है इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप सभी इसका आंसर टाइप कर दीजिए कि द्विखंडन एक प्रकार का क्या होता है। तो द्विखंडन जो हो जाएगा यह एक प्रकार असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि अलैंगिक जनन होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये सेशन में न्यू न्यू क्वेश्चंस भी मिलेगा जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मान लीजिए ये अगर बोर्ड एग्जाम क्या होता है कि अगर हार्ड भी अगर क्वेश्चंस पूछेगा तो वह इस प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा, आगे जो आने वाले क्वेश्चंस हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा इसको छोटा करेंगे और यहाँ पे देखिए कि मासिक चक्र पाया जाता है मनुष्य की मादा में, स्तनपायी मादा में, प्रीमेट की मादा में और डी है इनमें से कोई नहीं। इंग्लिश वाले थोड़ा सा वेट करेंगे कि मासिक चक्र पाया जाता है। तो मासिक चक्र जो पाया जाता है वह प्रीमेट की मादा में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं कि मेंस्ट्रुअल साइकिल ऑक्योर्स इन, तो ये हो जाएगा प्रीमेट फीमेल, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि एंटोमोफिलस पुष्प में परा-, परागण का माध्यम क्या होता है? चींटी, कीट, पक्षी और डी है इनमें से कोई नहीं। कि in case of entomophilous flowers pollinating, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो एंटोमोफिलस पुष्प में परागण का जो माध्यम होता है वह इंसेक्ट्स होता है, यानी कि कीट होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए कि ये प्रश्न क्या कह रहा है कि नारियल में तरल एवं गुदेदार पदार्थ होता है। The fleshy and watery substance in coconut is भ्रूण, अंतःभित्ति, भ्रूणपोष और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बता दीजिए कि नारियल में तरल एवं गुदेदार पदार्थ क्या होता है, तो ये हो जाएगा भ्रूणपोष यानी कि एंडोस्पर्म, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और जो भी दोस्त नए जुड़े होंगे चैनल से वह जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए होंगे तो जरूर ही लाइक कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को, ये प्रश्न आखिर कहना क्या चाहता है कि इनमें से किसका स्वच्छ उच्च पिच यानी कि स्वरमान।
का होता है, यानी कि कहने का अर्थ है दोस्तों कि इसका जो होता है नहीं होता है स्वर, वह ऊंच होता है। पुरुष, स्त्री, किन्नर यानी हिजड़ा छाका कोई भी कह सकते हैं। और यहाँ पे डी है इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से नहीं होता है कि आवाज़ जो होता है वह किसका सबसे ज़्यादा होता है, यानी कि पतली तो होता ही है, यहाँ पे सबसे ऊंच होता है। तो हम लोग जानते हैं कि स्त्री का ही होता है। ऑप्शन और यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. और यहाँ पे इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं कि voice is high pitches in, ये हो जाएगा फीमेल इस प्रश्न का राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि मानव स्त्रियों में अंडे का निर्माण होता है गर्भाशय में, फोलेपियन नली में, ओवेरियन फॉलिकल में और डी है इनमें से कोई नहीं। तो in human females ova are produced in, तो यहाँ पे मानव स्त्री में अंडे का निर्माण कहाँ होता है? तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यह हो जाएगा ओवेरियन फॉलिकल में, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? चौवालीस, छियालीस, तेईस और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इंग्लिश वाले ध्यान देंगे कि in human primary sper spermatocyte number of autosomes is, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो, तो यहाँ पे देखिए कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम्स की संख्या कितनी होती है? तो जब इस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा तो उसमें फोर्टी होता है, फोर्टी फोर, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अब, अब पूरे के बात करें तो उसमें एक्स वाई जुड़ जाता है, यानी कि फोर्टी सिक्स हो जाता है, यानी कि छियालीस गुण सूत्र हो जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि विशुद्ध लाल पुष्प तथा विशुद्ध सफ़ेद पुष्प वाले पौधों में संकरण कराने से पहली संतति में सभी गुलाबी पुष्प वाले पौधे मिले, यह एक प्रकार का क्या है? अपूर्ण प्रभाविता, पूर्ण प्रभाविता, संकर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे प्रश्न आप सही से पढ़ लीजिए कि विशुद्ध लाल पुष्प तथा विशुद्ध सफ़ेद पुष्प वाले पौधों में संकरण कराने से पहली संतति में सभी गुलाबी पुष्प वाले पौधे मिले, यह एक प्रकार का क्या हो जाएगा? तो यह एक, एक प्रकार अपूर्ण प्रभाविता हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं कि in case of a cross between pure red and pure white flowered plant one get all pink flowered plants in first filial generation it may be case of. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, इन इनकम्प्लीट डोमिनेंस, यानी कि ए, ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है और यहाँ पे नाइन प्रश्न आपके सामने भी आ चुका है कि इनमें से कौन वैश्विक यानी कि सर्वमान्य रक्तदाता समूह है, यानी कि universal donor of blood group is A B A B और यहाँ पे दिया गया है ओ। तो यहाँ पे पूछा कि universal donor of blood group is, तो ये होता है ऑप्शन नंबर जो डी है ऑप्शन, वह इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, यानी कि जो ओ ग्रुप होता है यही सभी को दान दे, दे सकता है। अगर मान लीजिए ओ ग्रुप में अगर कहा जाए कि कौन दान देता है तो वो माइनस देता है, याद रखिएगा। और वहीं अगर पूछा जाए कि इनमें से कौन सा है जो, जो कि नहीं होता कि किसी से भी वह ब्लड ले सकता है, तो वो, वो होता है बी, ए, वो होता है ग्रुप बी, यानी कि बी माइनस जो होता है बी निगेटिव, वही किसी से भी ले सकता है, याद रखिएगा। जो बी ग्रुप है या किसी से ले सकते हैं, और जो डी होता है यानी कि ओ ग्रुप है या किसी भी ग्रुप को वो अपना खून दे सकता है, यानी कि ऑप्शन जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बता दीजिए कि इनमें से कौन यौन संबंध गुण हो जाएगा, which of the them sex linked characters, यानी कि वर्णांधता, रतौंधी, पूर्ण अंधता और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बता दीजिए कि इनमें से कौन यौन संबंध गुण हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दस का ए, यानी कि वर्णांधता जो होता है ये हो जाता है यौन संबंध गुण, यानी कि ये एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जा भी सकता है, यानी कि ऑप्शन जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और अभी ही छाप दीजिए दोस्तों कि यौन यौन नहीं होता है, यौन संचारित रोग के उदाहरण कौन कौन से होते हैं, जल्दी से महत्वपूर्ण उदाहरण जल्दी से छाप दीजिए कि यौन संचारित रोग के कौन कौन से उदाहरण होते हैं, जल्दी से छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में। और यहाँ पे बता दीजिए कि जब कोई गुण एक से अधिक विपरीत जुड़े यानी कि एलील द्वारा संचालित होता है तो उसे क्या कहते हैं, बहुविकल्पता, बहुअंडजता यानी कि पॉलीएम्ब्रियोनी। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो ये होता है बहुविकल्पता, यानी कि जब कोई गुण एक से अधिक विपरीत जोड़े द्वारा संचालित होता है तो उसे ही हम लोग बहुविकल्पता के नाम से जानते हैं, यानी कि जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश वाले दोस्त कि the case where a character is controlled by more than one pairs of allele is known as, तो ये होता है, यह, यह जो होता है मल्टीपल एलील, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि प्यूरिन के जगह पर पिरिमिडीन अथवा पिरिमिडीन के जगह प्यूरिन के प्रतिस्थापन को क्या कहते हैं, यानी replacement of purine by pyrimidine और वाइस वर्सा इज यानी कि नोन एज। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि प्यूरिन के, के जगह पर पिरिमिडीन और पिरिमिडीन के जगह पर प्यूरिन के प्रतिस्थापन को क्या कहते हैं, ट्रांजिशन, ट्रांसवर्सन, ट्रांसलोकेशन और ट्रांसफॉर्मेशन। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ट्रांसवर्सन कहते हैं, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि कि इनमें से कौन समापन कूट होता है, यानी कि समापन कूट का, अ, बताना कि इनमें से कौन समापन कूट है। One of the terminating codon is U double A, U double C, A U G और जी यू जी। तो यहाँ पर बताना है कि कौन समापन कूटक हो जाएगा। तो तेरह नंबर प्रश्न का राइट आंसर होगा यू डबल ए, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे देखिए कि इनमें से कौन अंडज है, एकिडना, कंगारू, और यहाँ पे सी ऑप्शन है गाय और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बताना है कि इनमें से कौन अंडज हो जाएगा। तो अंडज यहाँ पे कौन अंडज हो, हो जाएगा, तो ये एकिडना के साथ इसका राइट आंसर चल जाएगा, इनके ऑप्शन जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं which of the following O P oviparous, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एकिडना, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि लेमार्कवाद का संबंध है, ये लेमार्क किस्म is concerned with, तो लेमार्कवाद का संबंध क्या होता है, उपयोग और अनुपयोग, उपार्जित लक्षणों की वंशागति, दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो लेमार्कवाद का जो संबंध होता है पंद्रह का, वह डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और फील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु क्या होता है, बुचरेरिया, स्क्रेसिटिनिया और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बताना है कि फील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु क्या होता है, तो यहाँ पे बताना है कॉजुअल ऑर्गेनिज्म ऑफ एलिफेंटाइटिस is, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा बुचरेरिया, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और इसे फाइलेरिया के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। और यहाँ बता दीजिए कि अंतःसंकरण से वृद्धि होती है, समजातता विषमजातता दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो अंतःसंकरण से क्या वृद्धि होती है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा वह विषमजातता इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि सर्वोत्तम दुधारू नस्ल के पशु हैं, तो सर्वोत्तम दुधारू नस्ल के पशु यहाँ बताना है कौन सा आंसर हो जाएगा। The best milk milk cattle is, तो यहाँ पे मिल्क हो जाएगा, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए अठारह का, तो अठारह का ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे होलस्टीन फ्रीजियन इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि बैक्टीरिया की खोज किसने की, कोच, ल्यूवेन हॉक, पास्चर और डी इनमें से कौन है। तो ल्यूवेन हॉक के द्वारा कोश ये जीवित कोशिका की खोज किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा। और, और कोशिका की खोज वैसे कहा जाए तो कोशिका यानी कि मृत कोशिका की खोज ही रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था, और जीवित कोशिका की जो खोज है वह ल्यूवेन हॉक के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। और यहाँ पे है बैक्टीरिया की खोज किसने की, तो बैक्टीरिया की खोज भी ये ल्यूवेन हॉक के द्वारा ही किया गया था, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि डफ यानी कि सना हुआ आटा में इनमें से किसके कारण मुलायम यानी कि हल्का होता है, यानी कि the gas responsible for puffing of dough is. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि डफ इनमें से किसके कारण मुलायम तथा हल्का होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ऑक्सीजन और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बीसवां प्रश्न का राइट आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि द्रव को 70 से 80 सेंटीग्रेड पर गर्म कर, गर्म कर एकाएक तेजी से ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं कि heating of liquid up to 70-80 degree centigrade followed by rapid cooling is known as. तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 21 का, वह हो जाएगा पास्चराइजेशन, यानी कि ऑप्शन जब बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि detection of clone is done by, यानी कि क्लोन की पहचान करते हैं पीसीआर विधि से, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से, ऑटोरेडियोग्राफी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो,
सात बजे क्वेश्चन छोड़ेंगे।
तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि क्लोन की पहचान किससे करते हैं।
विज्ञापन बंद कर।
तो 22 नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑटोरेडियोग्राफी से। ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा।
थंबनेल बनाए वीडियो।
और यहाँ पे दिया गया है कि इकोलॉजी शब्द दिया गया था, ओडोम, हेकल और हार्वे और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यानी कि इकोलॉजी किसके द्वारा शब्द दिया गया था, तो यहाँ पे बताना है इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, ये हैकल के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा Haeckel. The term ecology was connect by Haeckel, इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए कि एंटीबायोटिक शब्द के प्र-, प्रणेता कौन है, तो the term antibiotic was connect by, तो यहाँ पे फ्लेमिंग, जेनर और वा-, वाक्समैन और डी है, ए, इनमें से कोई नहीं। तो एंटीबायोटिक शब्द के प्रणेता है दोस्तों, यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो ये हो जाएगा जेनर, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और अभी ही छाप दीजिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि एक संकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है, एक संकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है एक संकर के लिए। फेरोमोन जाल में क्या होता है, फेरोमोन जाल में क्या होता है, नर फेरोमोन, मादा फेरोमोन और यहाँ पे है दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे फेरोमोन जाल में क्या होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 25 का, वह हो जाएगा मादा फेरोमोन, यानी कि ऑप्शन जब बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बनाए बताना है कि दही एवं पनीर योगर्ट एवं चीज उत्पादक है, किण्वन, पाश्चुराइजेशन, निर्जलीकरण और डी इनमें से कोई नहीं। तो दही एवं पनीर उत्पादक होता है। यहाँ पे छब्बीस का राइट आंसर क्या होगा? तो छब्बीस का ये जो यह हो जाएगा किन्वन, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जल्दी से बता दीजिए कि दूध से दही में बदलने के लिए कौन से जीवाणु का उपयोग होता है, यानी कि कौन किस जीवाणु के चलते दूध जो होता है वह दही में बदल जाता है। जल्दी से छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न ये क्या कह रहा है कि एक प्लाज्मिड होता है और प्लाज्मिड can खुद से अपने जैसा बना सकता है, लाइपेज से संबंधित, क्रोमोसोम से संबंधित और डी में से कोई नहीं। तो एक प्ला-, प्लाज्मिड जो होता है या खुद से अपने जैसा बना सकता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि रिप्लिकेट इंडिपेंडेंटली, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है और अभी छाप दीजिए कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है। द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है, जल्दी से छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में कि द्विसंकर के लिए क्या होता है। और यहाँ पे घरेलू अपवाहित जल यानी कि सीवेज के जलाशयों, नदियों और झीलों में मिलने से इनमें से किसमें वृद्धि होती है? B D O, C D O और दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि घरेलू अपवाहित जल के जलाशयों, नदियों, झीलों में मिलने से इनमें से किसमें वृद्धि होती है? तो अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा दोनों, यानी कि बी डी ओ और सी डी ओ, इस सी ओ डी इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ओ डी और सी ओ डी। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बोथ, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी ओ डी और सी ओ डी। और यहाँ पे देखिए कि अम्लीय वर्षा होती है जीवाश्म ईंधन के दहन से, सी एफ सी से, और जल्दी से छाप दीजिए कि सी एफ सी का फुल फॉर्म क्या होता है, सी एफ सी का फुल फॉर्म, और यहाँ पे ओजोनों से। तो यहाँ पे acid rain is due to, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा उनतीस का ये हो जाएगा जीवाश्म ईंधन के दहन से, यानी कि ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और हम पूछे थे कि सी एफ सी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। और, और कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि ओजोन का सूत्र क्या होता है और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है और ओजोन का सूत्र क्या होता है। और यहाँ पे बता दीजिए कि गुद्देदार मांसल तने का होना हो, होना अनुकूल है, तो fleshy stem is an adaptation found in मरुस्थलीय पौधों का, ज-, जलीय पौधों का, दोनों का डी है, इनमें से कोई नहीं। तो गुद्देदार मांसल तने का होना अनुकूल जो होता है क्या हो, इसका आंसर क्या होगा? तो ये हो जाए मरुस्थलीय पौधों का, यानी कि ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जो भी दोस्त नए जुड़े होंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो जरूर ही लाइक कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि कहना क्या चाहता है कि पूरे इनमें से पूरे जीवन जीवन में एक ही बार पुष्पित होते हैं? बांस, आम और ताड़ और डी है इनमें से कोई नहीं। द मोनोक्रेपिक प्लांट इज, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? ये भी प्रश्न उत्तर बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इनमें से को, कौन पूरे जीवन में एक ही बार पुष्पित होते हैं। तो जो भी दोस्त बम्बू के साथ गए हैं यानी कि बांस, उनका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए इस प्रश्न से पहले कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। और यहाँ पे देखिए, in a ecosystem biotic components involve, यानी कि किसी पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक अवयव होते हैं, उत्पादक, उपभोक्ता, विघटनकर्ता और डी है इन उपरोक्त सभी हो गए और तीन को। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? किसी पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक अवयव होते हैं। तो बत्तीस का आंसर हो जाएगा, यह हो जाएगा उपरोक्त सभी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल ऑफ दीज इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. नेक्स्ट प्रश्न है कि डीएनए के वे भाग जो प्रोटीन संश्लेषण हेतु कोडिंग में भाग नहीं लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं? The part of DNA which are not involved in coding for protein synthetics is are known as. तो यहाँ पे इंट्रॉन, एक्स्ट्रॉन, ट्रांसपोजन्स और डीएनए में से कोई नहीं। तो डीएनए के वे भाग जो प्रोटीन संश्लेषण हेतु कोडिंग में भाग नहीं लेते हैं उन्हें ही हम लोग आसानी वे से जो कहते हैं इंट्रॉन्स के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इंट्रॉन्स। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि लेक ओपेरन और ट्रिप्टोफैन ओपेरन सही ढंग से जीन की क्रियाविधि दर्शाते हैं, बैक्टीरिया, कवक, यूकैरियोट्स और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि लेक ओपेरन एवं ट्रिप-, ट्रिप्टोफैन ओपेरन सही ढंग से जीन की क्रियाविधि दर्शाते हैं। तो यहाँ पे चौंतीस का ऑप्शन नंबर जो ए है बैक्टीरिया, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि संबद्धता की खोज किसने की? मेंडल ने, स्टेनली एवं मिलर, मिलर ने और डी है सी है पन्ने ने और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि संबद्धता की खोज किसने की? तो ये पन्ने के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और जल्दी से टाइप कर दीजिए कि मानव के गुण सूत्रों की संख्या कितनी होती है। मानव में गुण सूत्रों की संख्या कितनी होती है, जल्दी से टाइप कर दीजिए। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं कि हु डिस्कवर्ड लिंकेड फिनोमेनन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पन्नेट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार से महत्वपूर्ण से आते रहेंगे ताकि आपसे बोर्ड एग्जाम में अब एक भी प्रश्न उत्तर नहीं छूटे। हमारा मेन मकसद है आपका पैंतीस से पैंतीस दिलाना दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को जो है यह सेशन अच्छी लगी होगी। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।